मित्रों, अच्छी सफलता हर कोई पाना चाहता है, अच्छे समाज की कल्पना हर कोई करता है, अच्छी सेहत की भी हर कोई कल्पना करता है और उसे पाना चाहता है, अच्छी कमाई भी हर कोई करना चाहता है, तो अच्छी नौकरी भी हर कोई करना चाहता है, बड़ा काम, बड़ा व्यापार हर कोई करना चाहता है। हर किसी के पास कुछ बड़ा करने के लिए एक कारण है, एक रीज़न है। पर जब बात अपने शरीर पर ध्यान देने की होती है तो यहाँ पर हर कोई मजबूर नजर आता है। हर किसी के पास एक एक्सक्यूज़ होता है, एक बहाना होता है, एक कारण होता है, बस उसकी वजह से ही ऐसा हुआ, यही कहता हुआ मिल जाएगा आपको। मित्रों, सेहत न तो एक दिन में बिगड़ सकती है और न एक दिन में सुधर सकती है। अब आप कहेंगे एक्सीडेंट हो जाए तो? मैं एक्सीडेंट की बात नहीं कर रहा हूं, मैं हेल्थ प्रॉब्लम या सेहत पर जब बीमारी आती है मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो इसलिए एक्सीडेंट को थोड़ा सा छोड़ दें। तो फिर एक सवाल यहाँ पर मन में उत्पन्न होता है, उठता है अंदर से कि ये फिर हेल्थ खराब कितने समय में हो जाती है। तो मित्रों, इसका कोई निश्चित पैमाना नहीं होता है और ना ही बन सकता है। डे टू डे लाइफ में हमारे मन में कुछ ऐसे विचार आते हैं जो हमें प्रॉपर रिलैक्स नहीं करने देते और हम आराम की अवस्था में भी आराम नहीं करते हैं, यानी कि हमारा दिमाग, जो हमारा दिमाग होता है वो आराम नहीं करता। हमें लगता है कि हम बिल्कुल गहरी नींद में सो रहे हैं, लेकिन हमारा दिमाग अपने काम में लगा रहता है। या फिर यूं कहें कि हमारी दिनचर्या ही कुछ ऐसी हो जाती है कि हम अपने विचारों के माध्यम से अपने ब्रेन को आराम ही नहीं देते और हर वक्त हर वक्त उसको काम पर लगाए रहते हैं। और काम क्या? नए नए विचार उत्पन्न करना, नए एक विचार के बाद दूसरा विचार, दूसरे के बाद तीसरा, और इसी तरह से एक चेन बनाना। अपने जोश से, अपने होश में और अपनी हाई एनर्जी से रोजमर्रा के जीवन में हम कुछ ऐसा भोजन भी करने लगते हैं जिससे हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है और यही भोजन हमारे विचार को बनाते हैं, क्योंकि आहार से विचार बनते हैं और विचार से व्यवहार बनते हैं और अच्छे व्यवहार से ही अच्छे समाज का निर्माण होता है।
और कभी-कभी मेरे दिल में ये ख्याल आता है कि आज कुछ मीठा हो जाए, कुछ अलग खाया जाए, कुछ लग्जरी फूड खाया जाए, तो चलो किसी अच्छे रेस्टोरेंट में चलते हैं। बस फिर क्या है, हम कुछ ऐसे भोजन को भी ग्रहण कर लेते हैं जिसे हमारे शरीर में डाइजेस्ट होने में उसे प्रॉब्लम होती है। हमारे शरीर की सारी ऊर्जा उसको डाइजेस्ट करने के लिए अपनी सारी ऊर्जा का इस्तेमाल कर लेता है और हम सुस्ती का अनुभव करने लगते हैं। आप सभी ने, आप सभी ने मित्रों ऐसा फील जरूर किया होगा। शादी हो या रेस्टोरेंट में बढ़िया खाना खाने के बाद, या फिर कभी भी आपने ऐसा फील किया होगा। और इसी सुस्ती में हमारे कुछ ऐसे विचारों को जन्म मिल जाता है जिन्हें हम चाह करके भी अपने मन मस्तिष्क से बाहर नहीं कर पाते, किंतु जिसने इनको नजरअंदाज कर दिया और वो बार-बार ऐसा करने लग गया, उसी ने अपने शरीर के साथ, अपनी हेल्थ के साथ खिलवाड़ शुरू कर दिया। धीरे-धीरे वो कब लंबी बीमारी की चपेट में आ जाता है उसे पता ही नहीं चलता। और यहीं से शुरू होता है एक बड़ी समस्या, सेहत की समस्या, पैसों की बर्बादी की समस्या, घरेलू क्लेश संबंधी समस्या और नाना प्रकार की अनेकों समस्याओं का जन्म यहीं से शुरू हो जाता है। समस्या का मूल कारण सिर्फ विचार बनने लगते हैं और विचार का मूल कारण भोजन। और कुल मिलाकर के कहें तो सिर्फ और सिर्फ ये एक छोटी सी लापरवाही जो आप अपनी सेहत के साथ करने लगते हैं। मित्रों, हर राशि के लोग कुछ खास प्रकार की लापरवाही कर देते हैं और उनसे कुछ खास प्रकार के रोग भी उनको घेर लेते हैं। आज की वीडियो में हम mesh rashi को किस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है उसकी बात करेंगे और जानेंगे कि क्यों होती है उनको ये समस्या और इससे वो कैसे बच सकते हैं, यानी कि समस्या के साथ-साथ उनका उपाय भी जानेंगे। तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। मित्रों, mesh rashi के बाद हम अपनी अगली वीडियो में वृष राशि की हेल्थ की प्रॉब्लम की बात करेंगे और इसी तरह से एक-एक करके सभी राशियों के कुछ कॉमन health problems की बात अपनी आने वाली वीडियोस में करते रहेंगे। इसलिए चैनल को अभी तक यदि आपने सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और सब्सक्राइब करके इस चैनल पर ज़रूर बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं मेष के व्यक्तियों की बात। मित्रों, mesh rashi के व्यक्ति बहुत ही हाई एनर्जी के साथ अपने काम को अंजाम देते हैं। काल पुरुष की कुंडली की बात की जाए तो काल पुरुष की कुंडली की ये प्रथम राशि होती है और प्रथम राशि होने की वजह से इसको किसी भी गाड़ी के इंजन की तरह शरीर के मस्तिष्क का महत्वपूर्ण पद प्राप्त है। और हम सभी जानते हैं कि इंजन जब अपना काम करता है तो समस्या सिर्फ एक आती है और वो होती है इंजन के गर्म होने की समस्या। और ऐसी स्थिति में मेष के लोगों में धैर्य की कमी देखी है मैंने। जल्दबाजी में गलत निर्णय लेना इनकी एक छोटी सी प्रॉब्लम हो सकती है। ये जल्दबाजी में गलत निर्णय लेते देखा है मैंने और फिर घिर जाते हैं वो अपने ही द्वारा बनाई गई परिस्थितियों में और चिंता की परेशानियों में अपने ही द्वारा निर्मित, अपने ही द्वारा किए गए फैसलों से अपनी सेहत को, अपनी सेहत तो खराब करते ही हैं और साथ में सारा परिवार भी इनका परेशान हो जाता है। जबकि मेष के व्यक्तियों में हिम्मत की कोई कमी नहीं होती। 101 डिग्री फीवर होगा तो भी उनको देखने से पता नहीं चल सकता, पर जरा सा सर दर्द हुआ कि उनके बर्दाश्त के बाहर हो जाता है। दूसरे यदि उनकी बात को जरा भी अस्वीकार कर दें तो बस समस्या शुरू हो जाती है। यदि ऐसे लोग नौकरी करते हैं तो अपने बॉस से सदा परेशान रहते हैं और बॉस भी उनकी भरपूर ऊर्जा का इस्तेमाल करते हैं। मित्रों, मेष के व्यक्ति अक्सर अपने अभिमान के चक्कर में अपने वायलेंट रवैये से अपने इर्द गिर्द समस्याओं को निर्मित करते रहते हैं। एक जाल सा बना लेते हैं अपने इर्द गिर्द और एक समस्या से निकलते हैं तो दूसरी समस्या में उलझ जाते हैं। एक समस्या खत्म होती है तो दूसरे समस्या का नंबर लग जाता है। विवेक की बात की जाए तो विवेक की कमी होने के कारण दूर की वो सोचते नहीं। उनको जो, उनको तो जो करना है वो बस तुरंत करना है। आज करो, अभी करो, इसी समय करो और कर दो बस किसी तरीके से। इसलिए मित्रों, बस यही सब समीकरण मिलकर के उनको सर का दर्द की समस्या देना शुरू कर देते हैं, क्योंकि ऊर्जा भरपूर है, कुछ भी कर गुजरने का दम इनके अंदर होता है, पर धैर्य की कमी होने की वजह से माइग्रेन की समस्या इनको बड़ी ही आसानी से उत्पन्न हो जाती है, हेडेक की समस्या उत्पन्न हो जाती है। मित्रों, अपने अंदर ऊर्जा का होना बहुत ही जरूरी है, किंतु यदि असंतुलित ऊर्जा हो जाए तो ये बने बनाए चीज को नष्ट भी कर देती है।
इसलिए इस ऊर्जा को, इस ऊर्जा के संतुलन को बनाना आपका अपना परम कर्तव्य है। इसे संतुलित करना होगा। यदि फीवर हो जाए तो बिल्कुल भी नज़रअंदाज न करें, अन्यथा बड़ी समस्या बन सकती है। ऊर्जा के डिसबैलेंस में, ऊर्जा के डिसबैलेंस से इंसोमिनिया यानी कि अनिद्रा की बीमारी हो सकती है। मेष के लोगों में गलत खान पान से शरीर में दाने निकलना या फिर फोड़े फुंसियाँ निकलना, ये बड़ी आम प्रॉब्लम होती है। जरा सा ध्यान न दिया जाए तो पेट की समस्या हो जाती है, लूज मोशन शुरू होने लगता है, किडनी में स्टोन की समस्या इनको अक्सर देखने को मिल सकती है। इसके लिए शुक्र और शनि की प्लेसमेंट भी जरूर देख लें। इसके अलावा किडनी की गंभीर समस्या हो सकती है, इसलिए अपने खान पान को ठीक रखने, अपने खान पान को ठीक जरूर रखें, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। एक बड़ी समस्या का और मैं जिक्र करना चाहूँगा जो मेष के लोगों में अक्सर देखने को मिलती है, और वो समस्या होती है पैरालिसिस अटैक। समस्या बहुत बड़ी है, किंतु इसका कारण बहुत छोटा सा होता है, बहुत ही छोटा सा। ब्रेन हैमरेज के कारण को अक्सर मेष के लोगों में देखा जाता है और उसका रीज़न यही होता है कि ये छोटी समस्या को, बिल्कुल छोटी सी समस्या होती है, उसको नज़रअंदाज कर देते हैं और समस्या जब विस्फोट कर जाती है तो ऐसी बड़ी समस्या, विकराल समस्या जो जल्दी ना ठीक होने वाली समस्या है, उसको ही फेस करना पड़ता है इनको। और जब समस्या सामने दिखाई देती है तो इनके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि कुछ छोटी-छोटी गलतियों के कारण, कुछ छोटी-छोटी जो गलतियां इन्होंने शुरू में की होती हैं, उसके कारण इनको बड़ी समस्या परिणाम के रूप में भयानक समस्या भुगतना पड़ता है और ये बातें वो समझ ही नहीं पाते हैं। तो क्या ये समस्या मेष के सभी लोगों में हो सकती है? तो जवाब है कि नहीं, बिल्कुल नहीं हो सकती। तो फिर एक सवाल फिर आता है मन में कि फिर ये समस्या किसको हो सकती है? तो मित्रों, इसका जवाब बिना बर्थ चार्ट के संभव नहीं है, क्योंकि बर्थ चार्ट पर जैसी प्लेनेटरी पोजीशन होगी, उनकी मूवमेंट होगी, समस्या का वेग भी वैसा ही होगा और उसी क्षेत्र में होगा जिस क्षेत्र में प्लेनेट इशारा करेंगे। ग्रहों की दृष्टियां जिन जगह पे पड़ेगी उन्हीं के अकॉर्डिंग ही समस्या भी उत्पन्न होगी। इसलिए मैं फिर एक बार कहना चाहता हूं कि बर्थ चार्ट के बिना यह तय कर पाना थोड़ा मुश्किल होगा।
health issue से आप समय रहते अपने आप को अपने बर्थ चार्ट के एनालिसिस करवा करके अपने आप को, अपने परिवार को समस्याओं के घेरे से बचा सकते हैं। जैसा कि मैंने अभी आप सबको बताया कि प्लेनेटरी पोजीशन ही आपकी समस्या को उत्पन्न करते हैं, तो चार्ट में जैसी इनकी पोजीशन होगी वैसी ही समस्या होगी। तो मेरा तो यही कहना है आप सबसे कि यदि समस्या छोटी हो तो उसे छोटे में ही समाप्त कर दी जाए। मेष के व्यक्तियों को मैं यही कहना चाहूँगा कि यदि आराम की कमी हो तो उसे नज़रअंदाज न करें। भोजन ऐसा करें कि जिससे अच्छी नींद आए। सादा भोजन उच्च विचार, हमारे महापुरुषों ने हमें एक मार्ग दिखाया है, उस पर चलें। हमारे शास्त्रों में ऐसे रास्ते, ऐसे भोजन, ऐसे प्राणायाम बताए गए हैं जिनको करके हम अपने आप को आसानी से उन छोटी समस्याओं से बचा सकते हैं जिनके बड़ा होने से हम उनका भयावह रूप देखते हैं। बड़ा रूप देखने के बजाय हम उसे छोटे में ही समाप्त कर दें। मेरा तो यही कहना है आप सभी से कि समस्या है तो उसका निदान भी है। विचार अवश्य करिएगा। धन्यवाद मित्रों।